नमस्कार, स्वागत है दोस्तों आज की बड़ी खबरें मुख्य समाचारों में आपके लिए लेकर आए हैं ताजा बड़ी अपडेट। इस वीडियो में जानेंगे हर एक बड़ी खबर को एक एक करके इन मुख्य समाचारों को आप तक पहुंचाएँगे। आप लोग साथ में बने रहिए दोस्तों, एक एक खबर जानिए, बड़ी खबरें हैं मुख्य समाचार। वहीं दोस्तों खबरों की तरफ चलने से पहले अगर आप भी मानते हैं हरियाणा विधानसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी सरकार बना सकती है तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, वीडियो को कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा जय हिंद जय भारत। दोस्तों, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को शराब घोटाला मामले में सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिल गई। जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस उज्जवल भुइयां की बेंच ने केजरीवाल की जमानत पर सर्वसम्मति से अपना फैसला सुनाया। जस्टिस सूर्यकांत ने सीबीआई की गिरफ्तारी को सही बताया, जबकि जस्टिस भुइयां ने इसे अनुचित ठहराया। केजरीवाल को जमानत देते हुए जस्टिस भुइयां ने कहा कि सीबीआई की मंशा साफ नहीं थी और कहा कि सीबीआई की छवि पिंजरे में बंद तोते वाली नहीं होनी चाहिए, बल्कि सीबीआई की छवि आजाद तोते की होनी चाहिए। दोस्तों आप सभी को बता दें, सुप्रीम कोर्ट के जज की इसी टिप्पणी के बाद गृह मंत्री अमित शाह के इस्तीफे की मांग तेज हो गई है। विपक्ष लगातार दबाव बना रहा है। दोस्तों आप सभी को बताते चलें, सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी के बाद आम आदमी पार्टी हमलावर है और सीधे तौर पर गृह मंत्री अमित शाह को घेर रही है। गृह मंत्री के इस्तीफे की मांग बढ़ती जा रही है। दोस्तों आपको बताते चलें, आम आदमी पार्टी ने मांगा है अमित शाह का इस्तीफा। कहा कि सब कुछ अमित शाह के कहने पर हुआ, इनके इशारे पर हुआ। गृह मंत्रालय के अधीन सीबीआई आती है और जो कुछ करवा रहे हैं वह अमित शाह करा रहे हैं, इसीलिए केंद्रीय गृह मंत्री को इस्तीफा दे देना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर वह उनकी कार्यप्रणाली को लेकर अब तो सुप्रीम कोर्ट ने भी सवाल खड़े कर दिए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने सीबीआई को पिंजरे में बंद तोता करार दिया है। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे अपडेट निकल के आई है। इसी के साथ अगली खबर की तरफ चलते हैं। रनौत की जाएगी सांसदी। भाजपा सांसद कंगना रनौत के खिलाफ मुकदमा दर्ज, सत्रह सितंबर को होगी सुनवाई। जी हां दोस्तों, आगरा की एक अदालत में फिल्म अभिनेत्री और भाजपा सांसद कंगना रनौत के खिलाफ किसान आंदोलन को लेकर की गई आपत्तिजनक टिप्पणी को लेकर वाद दायर किया गया है। वरिष्ठ अधिवक्ता रामशंकर शर्मा ने एमपी एमएलए विशेष अदालत में कंगना रनौत के विरुद्ध राष्ट्रद्रोह और राष्ट्रीय अपमान के आरोप में यह मुकदमा दायर किया है। दोस्तों आपको बताते चले, अपने विवादित बयानों को लेकर काफी यहाँ पे चर्चाओं में रहना चाहती हैं कंगना रनौत, जिसके चलते एक के बाद एक विवादित बयान देती हैं। कभी कांग्रेस पार्टी, कभी किसानों को लेकर, तो कभी अनर्गल बयानबाजी होती है। वादी ने आरोप लगाया कि रनौत ने यहाँ पे दोस्तों एमएसपी की मांग को लेकर धरने पर बैठे किसानों के जो यहाँ पे आंदोलन था उसमें आपत्तिजनक अभद्र टिप्पणी की, उन्हें हत्यारा और बलात्कारी करार दिया है। और इस पूरे मामले पे अब यहाँ पे दोस्तों सत्रह सितंबर की तारीख लगाई गई है जब इस मामले की सुनवाई शुरू होगी और कंगना रनौत की मुश्किलें सीधे तौर पर बढ़ती जा रही हैं। सांसदी भी जाने का खतरा बना है। वहीं दूसरी तरफ राहुल गांधी के खिलाफ भी इन, ये इन्होंने यहाँ पे टिप्पणी दी थी। मानहानि का मुकदमा इनके खिलाफ दायर है सुप्रीम कोर्ट में। दोस्तों महाराष्ट्र चुनाव के बाद बदल जाएगा गेम, सीएम नीतीश और चंद्रबाबू मारेंगे पलटी। महाराष्ट्र में सत्ता बदली तो नीतीश नायडू छोड़ देंगे पीएम मोदी का साथ, पृथ्वीराज चौहान का बड़ा दावा। महाराष्ट्र से अपडेट है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पूर्व सीएम पृथ्वीराज चौहान ने दावा किया कि हरियाणा और महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव के बाद सत्ता परिवर्तन देखने को मिलेगा। इसका असर केंद्र की बीजेपी सरकार की स्थिरता पर पड़ेगा। उन्होंने स्पष्ट किया कि एक बार यहाँ पे सत्ता बदलती है तो चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार भी समझ जाएंगे बीजेपी कमजोर हो चुकी है और नरेंद्र मोदी का साथ छोड़ देंगे। दोस्तों आपको बताते चलें, अपने संबोधन में उन्होंने स्पष्ट किया कि महाविकास अघाड़ी को महाराष्ट्र में पूर्ण बहुमत मिलेगा और सत्ता बदलते ही मोदी सरकार यहाँ पे गिर जाएगी, मोदी की कुर्सी हिलने लगेगी। एक बार चुनाव हो गया तो उसके बाद नीतीश और चंद्रबाबू नायडू ने छोड़ देंगे। अटल बिहारी वाजपेयी के तेरह महीने के कार्यकाल की तरह ही पुनरावृत्ति होगी। देख सकते हैं दोस्तों, ये कांग्रेस नेता का बड़ा दावा। आप लोगों का क्या कुछ कहना है जरूर लिखे कमेंट बॉक्स में। अगली खबर की तरफ चलते हैं। पीएम मोदी को अपने आवास बुलाकर बुरा फंसे हैं सीजीआई डीवाई चंद्रचूड़। दो माह का कार्यकाल बचा है, उससे पहले दोस्तों विवादों में घिर गए हैं मुख्य न्यायाधीश। सीजीआई की गणपति पूजा में पीएम मोदी, क्यों हो रही है आर्टिकल 50 की चर्चा? देश में इस समय गणपति महोत्सव की धूम है। इसी बीच पीएम मोदी सीजीआई के आवास पे पहुंचे और गणपति पूजा में हिस्सा लिया। इसकी तस्वीरें और वीडियो वायरल हो गए। लेकिन इसी बीच बहस की जाने लगी, बार बार आर्टिकल 50 की बात हो रही है। संविधान के इस अनुच्छेद में सेपरेशन ऑफ पावर का जिक्र है। जी हां दोस्तों, आपको बताते चलें, campaign for judicially accountability and reforms ने इस भेंट को एक गलत मिसाल बताया, क्योंकि उसके मुताबिक ये सत्ता के सेपरेशन और न्यायपालिका की निष्पक्षता पर सवाल खड़े करती है। दोस्तों आपको बताते चलें, लगातार सीजीआई यहाँ पे ट्रोल भी किए जा रहे थे, सोशल मीडिया पर तरह तरह प्रतिक्रियाएं आई। वरिष्ठ वकील प्रशांत भूषण ने भी अपनी कड़ी प्रतिक्रिया व्यक्त की। दोस्तों आप लोगों की क्या कुछ राय है जरूर लिखिए। आपको बताते चले, पुराने उदाहरण है जब यहाँ पे 2019 में तत्कालीन चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ने अपने खुद के मामले की सुनवाई करते हुए नियमों की अनदेखी की। वहीं दोस्तों आपको बताते चले, रंजन गोगोई को लेकर पहले भी काफी विवाद रहा था। राज्यसभा गए थे मनोनीत होकर बीजेपी की तरफ से, और अब सीजीआई डीवाई चंद्रचूड़ को लेकर भी उसी प्रकार के कयास लोग लगा रहे हैं सोशल मीडिया पर। ये खबर सोशल मीडिया पर वायरल है दोस्तों। राजस्थान से अपडेट है। जी हां दोस्तों, पूर्व सीएम वसुंधरा राजे के बागी तेवर यहां पे एक बार फिर से बीजेपी को बैकफुट पे ला दिए हैं। राज्य सरकार और बीजेपी आला कमान पे लगातार हमलावर रहने वाली वसुंधरा राजे को भाजपा ने बड़ी जिम्मेदारी दे दी है। जी हां दोस्तों, बीते कई दिनों से वसुंधरा राजे यहाँ पे नाराज चल रही थी, अपने गुट के विधायकों के साथ बैठक कर रही थी। सरकार आज स्थिर ना हो जाए इसीलिए बीजेपी ने बड़ा कदम उठाया। राजस्थान की पूर्व सीएम वसुंधरा राजे को अब भाजपा में बड़ी जिम्मेदारी दी गई।
दोस्तों, अभी तक वह नजरअंदाज की जा रही थी। और अब दोस्तों, प्रदेश की दो बार सीएम रह चुकी वसुंधरा राजे को भाजपा ने हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए स्टार प्रचारकों की लिस्ट में शामिल किया है। वसुंधरा राजे ने 2024 आम चुनाव के दौरान बीजेपी के कार्यक्रमों से दूरी बनाई थी। दोस्तों, इस दौरान वह सीएम भजन लाल शर्मा पर भी काफी हमलावर नजर आई और उनके बागी तेवर को देखते ही यहाँ पे आला कमान सतर्क हुए और दोस्तों, आनन फानन में हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए स्टार प्रचारकों की सूची में पूर्व सीएम राजे का नाम शामिल किया गया। के साथ दोस्तों, कर्नाटक से आ रही है एक ताजा बड़ी खबर। कर्नाटक में बड़ा बदलाव कर सकती है कांग्रेस पार्टी। जी हाँ दोस्तों, कर्नाटक के सीएम सिद्धरामैया यहाँ पे घोटाले में घिरते जा रहे हैं। मैसूर प्राधिकरण मामले में वहां लगातार घिर रहे हैं, भ्रष्टाचार के आरोप लगे, विपक्ष हमलावर है, उनके इस्तीफे की मांग कर रहा है। ऐसे में दोस्तों, सरकार सुचारू रूप से चलती रहे, कोई संकट ना आए संवैधानिक, इसके लिए कांग्रेस पार्टी आगे का रास्ता खोज रही है। यहाँ पे दो नाम सबसे ज्यादा आगे चल रहे हैं, एक तो है कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे का मुख्यमंत्री की रेस में और दूसरा है डिप्टी सीएम डी के शिव कुमार का। दोस्तों, माना जा रहा है डी के शिव कुमार को अगला मुख्यमंत्री कर्नाटक का बना सकती है कांग्रेस पार्टी। राहुल गांधी के काफी करीबी हैं, अमेरिका पहुंचे थे राहुल गांधी तो वहां डी के शिव कुमार भी पहुंचे थे, उनसे मुलाकात हुई, जिसके बाद एक बार फिर से चर्चा तेज होने लगी कर्नाटक की जिम्मेदारी डी के शिव कुमार को दी जा सकती है। जी हाँ दोस्तों, सीएम सिद्धारमैया को हटा सकती है कांग्रेस पार्टी, जिससे कि सरकार सुचारू रूप से चलती रहे। ये दोस्तों थी आज की सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अपने सभी दोस्तों तक इन खबरों को जरूर पहुंचाइएगा। आप सभी दोस्तों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।